Hello friends, how are you? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। पिछले दो दिनों से हम कौन से टॉपिक की बात कर रहे हैं? हम मुगल साम्राज्य की बात कर रहे हैं। और दोस्तों यह NCERT में कौन से स्टैंडर्ड में कौन सी किताब है तो याद रख लीजिएगा, NCERT की सोशल साइंस की टेक्स्ट बुक जिसका नाम है हमारे अतीत टू। दोस्तों यह किताब में पेज नंबर 50 से 54 पर जो भी टॉपिक की बात की गई है तो उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे और यहां से जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकते हैं उनको भी हमने इस वीडियो में ऐड किया है। तो पहले तो इस वीडियो को आप लाइक करें और लास्ट तक देखें। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। हमारा टॉपिक है मुगल साम्राज्य, यानी कि आप जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं और मुगल साम्राज्य में बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब से जुड़ी हुई जो भी महत्वपूर्ण बातें आती है उनको हमने यहाँ कवर किया है। और मुगल साम्राज्य की शासन व्यवस्था में दोस्तों कौन-कौन से महत्वपूर्ण पद थे उनकी बात भी हमने इस वीडियो में की है। तो चलिए बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करें। हमारे अतीत टू कक्षा सात सोशल साइंस की टेक्स्ट बुक यूनिट फोर मुगल साम्राज्य। उत्तराधिकार की मुगल परंपराएं, यानी कि मुगल शासनकाल में किसको उत्तराधिकारी बनाया जाता था? ज्येष्ठ पुत्र को। देखो, मुगल ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास नहीं करते थे, जिसमें ज्येष्ठ पुत्र अपने पिता के राज्य का उत्तराधिकारी होता था। मुगल शासनकाल में दोस्तों ज्येष्ठ पुत्र को उत्तराधिकारी नहीं बनाया जाता था। इसके विपरीत उत्तराधिकार में वे सहदायाद की मुगल और तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उत्तराधिकार का विभाजन समस्त पुत्रों में विभाजित कर दिया जाता था। यानी कि मान लीजिए कि किसी मुगल शासक के चार पुत्र है और उनके चार प्रांतों में विभिन्न राज्य है, तो हर एक पुत्र को एक प्रांत का राजा बना दिया जाता था। देखो, मुगल ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास नहीं करते थे, जिसमें ज्येष्ठ पुत्र अपने पिता के राज्य का उत्तराधिकारी होता था। इसके विपरीत उत्तराधिकार में वे सहदायाद की मुगल और तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उत्तराधिकार का विभाजन समस्त पुत्रों में कर दिया जाता था। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। मुगल शासन व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो सेंटेंस दिए हैं, दोनों को ध्यान से पढ़ना है और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है वो पता लगाना है। चलो पढ़ो।
मुगल शासक ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास करते थे। विधान सही या गलत? यह कथन बिल्कुल गलत है, क्योंकि मुगल शासक ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास नहीं करते थे। मुगल शासक तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे। यह सेंटेंस बिल्कुल सही है कि मुगल शासक तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, तो केवल दो नंबर का सेंटेंस सही, आंसर बन जाता है ऑप्शन बी। आगे मुगलों के अन्य शासकों के साथ जो संबंध विकसित किए थे, क्या मुगलों ने अन्य शासकों के साथ जो संबंध विकसित किए थे उनकी बात करें तो मुगलों ने उन शासकों के विरुद्ध लगातार अभियान किए जिन्होंने उनकी सत्ता को स्वीकार करने से इंकार कर दिया। क्या दोस्तों, मुगलों ने उन शासकों के विरुद्ध लगातार युद्ध किए जिन्होंने उनकी सत्ता को स्वीकार करने से इंकार कर दिया। जब मुगल शक्तिशाली हो गए तो अन्य कई शासकों ने स्वेच्छा से उनकी सत्ता स्वीकार कर ली। राजपूत इसका एक अच्छा उदाहरण है। अनेकों ने मुगल घराने में अपनी पुत्रियों के विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए, परंतु कईयों ने विरोध भी किया। एक बार फिर से देख लो कि मुगलों के अन्य शासकों के साथ जो संबंध विकसित हुए, इनमें सबसे अच्छा उदाहरण है अकबर का, क्योंकि अकबर ने सभी लगभग लगभग सभी राजाओं, राजपूत हो या कोई और, उनके साथ शादी की या और संबंध विकसित किए और दोस्तों अपने राज्य का विस्तार किया था अकबर ने। तो मुगलों ने उन शासकों के विरुद्ध लगातार अभियान किए जिन्होंने उनकी सत्ता को स्वीकार करने से इंकार किया, और जब मुगल शक्तिशाली हो गए तो अन्य कई शासकों ने स्वेच्छा से उनकी सत्ता का स्वीकार किया। और राजपूत इसका एक अच्छा उदाहरण भी है। अनेकों ने मुगल घराने में अपनी पुत्रियों के विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए, परंतु कईयों ने विरोध भी किया। चलिए आंसर बताइए, निम्न में से किसने मुगल घराने में अपनी पुत्रियों के विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए? तो दोस्तों सही आंसर है राजपूत। राजपूतों ने मुगल घराने में अपनी पुत्रियों के विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए। सही आंसर बनता है ऑप्शन सी। राजपूतों के साथ मुगलों की जो शादियां हुई उनके कुछ एग्जाम्पल मैं आपके सामने रखता हूं। देखो, जहांगीर की मां कछवा की राजकुमारी थी, वह अंबर के राजपूत शासक की पुत्री थी और अंबर बोले तो वर्तमान का जयपुर। शाहजहां की मां एक राठौड़ राजकुमारी थी, वह मारवाड़ यानी कि जोधपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी। एक बार फिर से पढ़ लो, क्योंकि आगे मैं एक ऐसा क्वेश्चन आपके सामने रखने वाला हूं कि आपका दिमाग घूम जाएगा। पढ़ लो। जहांगीर की मां कछवा की राजकुमारी थी, वह अंबर के राजपूत शासक की पुत्री थी। अंबर बोले तो वर्तमान का जयपुर। और शाहजहां की मां एक राठौड़ राजकुमारी थी, वह मारवाड़ यानी कि जोधपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए कि जहांगीर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो सेंटेंस दिए हैं और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है वो आपको गेस करना है। चलो पढ़ो।
जहांगीर की मां कछवा की राजकुमारी थी। यह कथन बिल्कुल सही। जहांगीर की मां कछवा की राजकुमारी थी। यहां पर मैंने आपको बताया जहांगीर की मां कछवा की राजकुमारी थी, तो पहला सेंटेंस सही। जहांगीर की मां मारवाड़ यानी कि जोधपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी। यह कथन सही या गलत? गलत, क्योंकि जहांगीर की मां मारवाड़ नहीं बल्कि कहां की? अंबर। अंबर यानी कि वर्तमान का जयपुर, जयपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी। तो दूसरे नंबर का सेंटेंस हो गया गलत। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, तो केवल एक नंबर का कथन सही, आंसर बन जाता है ऑप्शन ए। आगे बात करें तो मेवाड़ के सिसोदिया राजपूत लंबे समय तक मुगलों की सत्ता को स्वीकार करने से इनकार करते रहे। इनमें से एक थे हमारे महाराणा प्रताप। परंतु जब वे हारे तो मुगलों ने उनके साथ सम्मानीय व्यवहार किया और उन्हें उनकी जागीरें वतन जागीर के रूप में वापिस कर दी। क्या दोस्तों, मेवाड़ के सिसोदिया राजपूत लंबे समय तक मुगलों की सत्ता को स्वीकार करने से इनकार करते रहे, परंतु जब वे हारे तो मुगलों ने उनके साथ सम्मानीय व्यवहार किया और उन्हें उनकी जागीरें वतन जागीर के रूप में वापिस कर दी। चलिए आंसर बताइए, निम्न में से किसने मुगलों की सत्ता को स्वीकार करने से इनकार किया था? तो दोस्तों मुगलों की सत्ता को शुरुआत में स्वीकार करने से इनकार किया था सिसोदिया राजपूतों ने। सिसोदिया राजपूत कहलाते थे। ओके, तो सिसोदियाओं में से एक हमारे थे महाराणा प्रताप, लेकिन महाराणा प्रताप जब तक जिंदा रहे तब तक उन्होंने मुगलों की सत्ता का स्वीकार नहीं किया था। पराजित करने परंतु अपमानित न करने के बीच सावधानी से बनाए गए संतुलन की वजह से मुगल भारत के अनेक शासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाए, परंतु इस संतुलन को हमेशा बरकरार रखना कठिन था। दोस्तों अकबर ने यह संतुलन बनाए रखा कि जो भी शासकों के साथ युद्ध किया, पराजित किया, फिर भी उनके साथ अच्छा व्यवहार भी किया। किसने? अकबर ने। लेकिन औरंगज़ेब ने ऐसा नहीं किया था। देखो, पराजित करने परंतु अपमानित न करने के बीच सावधानी से बनाए गए संतुलन की वजह से मुगल भारत के अनेक शासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाए, परंतु इस संतुलन को हमेशा बरकरार रखना कठिन था। जब शिवाजी मुगल सत्ता स्वीकार करने आए तो औरंगज़ेब ने उनका अपमान किया। कल भी मैंने आपको बताया था कि जब शिवाजी मुगल सत्ता स्वीकार करने आए तो औरंगज़ेब ने उनका अपमान किया और दोस्तों आगरा के एक किले में शिवाजी महाराज को बंद कर दिया था, लेकिन वहां से हमारे शिवाजी महाराज भाग निकले थे, कल मैंने आपको बताया था। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। मुगल भारत के अनेक शासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाए क्योंकि, तो दोस्तों किस वजह से यह मुगल शासक भारत के और शासकों के बीच अपना प्रभाव बढ़ा पाए? तो मैंने आपको बताया कि पराजित करने परंतु अपमानित न करने के बीच सावधानी से संतुलन बनाए रखा, जिसकी वजह से मुगल शासक भारत के अनेक शासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाए। सही आंसर है ऑप्शन बी। आगे दोस्तों मनसबदार और जागीरदार की बात करें तो जैसे जैसे साम्राज्य में विभिन्न क्षेत्र सम्मिलित होते गए वैसे वैसे मुगलों ने तरह तरह के सामाजिक समूहों के सदस्यों को प्रशासन में नियुक्त करना आरंभ किया। पहले क्या था कि जो भी तुरानी थे यानी कि तुर्की थे उनको अपनी सेना में शामिल किया, लेकिन मुगलों ने बाद में हमारे भारतीय मुसलमानों, राजपूतों, मराठों को भी अपनी सेना में शामिल किया, विभिन्न पदों पर नियुक्त किया था। देखो जैसे जैसे साम्राज्य में विभिन्न क्षेत्र सम्मिलित होते गए वैसे वैसे मुगलों ने तरह तरह के सामाजिक समूहों के सदस्यों को प्रशासन में नियुक्त करना आरंभ किया। शुरू शुरू में ज्यादातर सरदार तुर्की यानी कि तुरानी थे, लेकिन अब इस छोटे समूह के साथ साथ उन्होंने शासक वर्ग में ईरानियों, भारतीय मुसलमानों, अफगानों, राजपूतों, मराठों और अन्य समूहों को भी सम्मिलित किया और मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह मनसबदार कहलाए। एक बार फिर से पढ़ लो कि शुरू शुरू में ज्यादातर सरदार तुर्की यानी कि तुरानी थे, लेकिन अब इस छोटे समूह के साथ साथ यह मुगलों ने अपने शासन में ईरानियों, भारतीय मुसलमानों, अफगानों, राजपूतों, मराठों और अन्य समूहों को भी सम्मिलित किया। मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह मनसबदार कहलाए। और यहां से भी एक ऐसा क्वेश्चन निकल सकता है कि मुगलों ने किसको अपने प्रशासन में नियुक्त किया था? तो मुगलों ने किसको अपने प्रशासन में नियुक्त किया था? ईरानियों को भी अपने प्रशासन में नियुक्त किया, भारतीय मुसलमानों को भी सम्मिलित किया, राजपूतों को भी शामिल किया। तो हमारा आंसर बन जाता है उपर्युक्त सभी को मुगलों ने अपने प्रशासन में नियुक्त किया था। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह क्या कहलाए? मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह क्या कहलाए? तो मैंने आपको बताया मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह क्या कहलाए? मनसबदार कहलाए। सही आंसर है ऑप्शन ए। और मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था। यह मुगलों द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन एवं सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे। एक बार फिर से पढ़ लो कि मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था। यह मुगलों द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन एवं सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे।
पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर था। क्या? पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर था। जात की संख्या जितनी अधिक होती थी, दरबार में अभिजात की प्रतिष्ठा उतनी ही बढ़ जाती थी और उसका वेतन भी उतना ही अधिक होता था। क्या दोस्तों, पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर था और जात की संख्या जितनी अधिक होती थी, दरबार में अभिजात की प्रतिष्ठा उतनी ही बढ़ जाती थी और उसका वेतन भी उतना ही अधिक होता था। और जात की जो श्रेणियां दोस्तों टेक्स्ट बुक में बताई गई है वो कुछ इस तरह है कि 5000 जात वाले अभिजातों का दर्जा 1000 जात वाले अभिजातों से ऊंचा था। अकबर के शासनकाल में 29 ऐसे मनसबदार थे जो 5000 जात की पदवी के थे और औरंगज़ेब के शासनकाल तक ऐसे मनसबदारों की संख्या उन्नासी हो गई। एक बार फिर से पढ़ लो कि जात की श्रेणियां 5000 जात वाले अभिजातों का दर्जा 1000 जात वाले अभिजातों से ऊंचा था। अकबर के शासनकाल में 29 ऐसे मनसबदार थे जो 5000 जात की पदवी के थे और औरंगज़ेब के शासनकाल तक ऐसे मनसबदारों की संख्या कितनी हो गई थी? उन्नासी हो गई थी। चलिए आंसर बताइए। मुगल शासन व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो सेंटेंस बताए हैं और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है वो पता लगाना है। पढ़ो। पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर था। जी हाँ, यह कथन बिल्कुल सही। अकबर के शासनकाल में मनसबदार औरंगज़ेब के शासनकाल से ज्यादा थे। यह कथन सही या गलत? गलत है, क्योंकि अकबर के शासनकाल में मनसबदारों की संख्या कितनी थी? 29 के आसपास थी, लेकिन औरंगज़ेब के शासनकाल में यह मनसबदारों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई थी? उन्नासी हो गई थी। यहां पर देखिए कि यहां पर 29 मनसबदार थे। किसके शासनकाल में? अकबर के शासनकाल में 29 ऐसे मनसबदार थे, लेकिन औरंगज़ेब के शासनकाल में ऐसे मनसबदारों की संख्या कितनी हो गई थी? उन्नासी हो गई थी। यानी कि अकबर से ज्यादा मनसबदार औरंगज़ेब के शासनकाल में थे। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है कि अकबर के शासनकाल में मनसबदार औरंगज़ेब के शासनकाल से ज्यादा थे, तो यह कथन गलत हो गया। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, केवल एक नंबर का कथन सही, आंसर बन जाता है ऑप्शन ए। आगे बात करें, और जो सैन्य उत्तरदायित्व मनसबदारों को सौंपे जाते थे उन्हीं के अनुसार उन्हें घुड़सवार रखने पड़ते थे। मनसबदार अपने सवारों को निरीक्षण के लिए लाते थे, वे अपने सैनिकों के घोड़ों को दगवाते थे, यानी कि घोड़ों को एक निश्चित प्रकार का निशान लगवाया जाता था जिसे कहा जाता था दाग प्रथा।
एवं सैनिकों का पंजीकरण करवाते थे। सैनिकों का पंजीकरण करवाना इसे कहा जाता था हुलिया प्रथा। और इन कार्यवाहियों के बाद ही उन्हें सैनिकों को वेतन देने के लिए धन मिलता था। एक बार फिर से पढ़ो, जो सैन्य उत्तरदायित्व मनसबदारों को सौंपे जाते थे उन्हीं के अनुसार उन्हें घुड़सवार रखने पड़ते थे। मनसबदार अपने सवारों को निरीक्षण के लिए लाते थे, वे अपने सैनिकों के घोड़ों को दगवाते थे, यानी कि एक निश्चित प्रकार का निशान लगाया जाता था एवं सैनिकों का पंजीकरण करवाते थे। हुलिया प्रथा अस्तित्व में थी और इन कार्यवाहियों के बाद ही उन्हें सैनिकों को वेतन देने के लिए धन मिलता था। चलिए आंसर बताइए, किसके शासनकाल में घोड़ों को दगवाना और सैनिकों का पंजीकरण करवाना अनिवार्य था? तो दोस्तों किसके शासनकाल में, हम किसकी बात कर रहे हैं? मुगलों के शासनकाल में घोड़ों को दगवाना एवं सैनिकों का पंजीकरण करवाना अनिवार्य था। सही आंसर है ऑप्शन डी। मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें जागीर कहते थे। क्या? मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें जागीर कहते थे, और जो तकरीबन इक्ताओं के समान थी। परंतु मनसबदार मुक्तियों से भिन्न अपनी जागीरों पर नहीं रहते थे और न ही उन पर प्रशासन करते थे। उनके पास अपनी जागीरों से केवल राजस्व एकत्रित करने का अधिकार था। यह राजस्व उनके नौकर उनके लिए एकत्रित करते थे, जबकि वे स्वयं देश के किसी अन्य भाग में सेवारत रहते थे। एक बार फिर से पढ़ लो कि मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें जागीर कहते थे, और जो तकरीबन इक्ताओं के समान थे। परंतु मनसबदार मुक्तियों से भिन्न अपनी जागीरों पर नहीं रहते थे और न ही उन पर प्रशासन करते थे। उनके पास अपनी जागीरों से केवल राजस्व एकत्रित करने का अधिकार था और यह राजस्व उनके नौकर उनके लिए एकत्रित करते थे, जबकि वे स्वयं देश के किसी अन्य भाग में सेवारत रहते थे। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें क्या कहते थे? जिन्हें कहा जाता था जागीर। सही आंसर है ऑप्शन बी। अकबर के शासनकाल में इन जागीरों का सावधानी पूर्वक आकलन किया जाता था ताकि इनका राजस्व मनसबदार के वेतन के तकरीबन बराबर रहे। औरंगज़ेब के शासनकाल तक पहुंचते पहुंचते स्थिति बदल गई। अब प्राप्त राजस्व मनसबदार के वेतन से बहुत कम था। मनसबदारों की संख्या में भी अत्यधिक वृद्धि हुई, जिसके कारण उन्हें जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतजार करना पड़ता था। इन सभी कारणों से जागीरों की संख्या में कमी हो गई। फलस्वरूप कई जागीरदार जागीर रहने पर यह कोशिश करते थे कि वे जितना राजस्व वसूल कर सके कर ले। एक बार फिर से पढ़ लो कि अकबर के शासनकाल में इन जागीरों का सावधानी पूर्वक आकलन किया जाता था ताकि इनका राजस्व मनसबदार के वेतन के तकरीबन बराबर रहे।
औरंगज़ेब के शासनकाल तक पहुंचते पहुंचते स्थिति बिल्कुल बदल गई और अब प्राप्त राजस्व मनसबदार के वेतन से बहुत कम था। मनसबदारों की संख्या में भी अत्यधिक वृद्धि हुई। किसके शासनकाल में? औरंगज़ेब के शासनकाल में मनसबदारों की संख्या में अत्यधिक वृद्धि हुई, जिसके कारण उन्हें जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतजार करना पड़ता था। इन सभी कारणों से जागीरों की संख्या में कमी हो गई। फलस्वरूप कई जागीरदार जागीर रहने पर यह कोशिश करते थे कि वे जितना राजस्व वसूल कर सके कर ले। चलिए आंसर बताइए। मुगलों के शासनकाल में मनसबदारों की संख्या में भी अत्यधिक वृद्धि हुई, जिसके कारण बाद में रिक्त स्थान दिया गया है। तो दोस्तों बाद में क्या हुआ? तो मुगलों के शासनकाल में मनसबदारों की संख्या में भी अत्यधिक वृद्धि हुई, जिसके कारण जागीरों की संख्या में कमी हो गई थी। क्या? जागीरों की संख्या में कमी हो गई थी। सही आंसर है ऑप्शन ए। आगे बात करें तो अपने शासनकाल के अंतिम वर्षों में औरंगज़ेब इन परिवर्तनों पर नियंत्रण नहीं रख पाया। इस कारण किसानों को अत्यधिक मुसीबतों का सामना करना पड़ा। दोस्तों अंतिम वर्षों में औरंगज़ेब इन परिवर्तनों पर नियंत्रण नहीं रख पाया, इस कारण किसानों को अत्यधिक मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। आगे दोस्तों जब्त और जमींदार की बात करें, जब्त किसे कहा जाता है, जमींदार किसे कहा जाता है, आगे मैं आपको बताऊँगा। पहले देखो कि मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। यहां से क्वेश्चन निकल सकता है कि मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन क्या था? किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। अधिकतर स्थानों पर किसान ग्रामीण कुलीनों यानी कि मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। समस्त मध्यस्थों के लिए, चाहे वे स्थानीय ग्राम के मुखिया हो या फिर शक्तिशाली सरदार हो, मुगल एक ही शब्द जमींदार का प्रयोग करते थे। दोस्तों क्या मुगल जमींदार शब्द का प्रयोग किसके लिए करते थे? ग्राम के मुखिया हो या फिर शक्तिशाली सरदार हो, उनके लिए मुगल जमींदार शब्द का प्रयोग करते थे। अकबर के राजस्व मंत्री टोडरमल ने 10 साल 1570 से 1580 की कालावधि के लिए कृषि की पैदावार, कीमतों और कृषि भूमि का सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण किया। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में कर यानी कि राजस्व निश्चित कर दिया गया। याद रखना कि अकबर के शासनकाल में प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में राजस्व निश्चित कर दिया गया। एक बार फिर से पढ़ लो, जब्त और जमींदार मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। अधिकतर स्थानों पर किसान ग्रामीण कुलीनों यानी कि मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। तो यह ग्रामीण मुखिया या स्थानीय सरदारों को कहा जाता था जमींदार। देखो, समस्त मध्यस्थों के लिए चाहे वे स्थानीय ग्राम के मुखिया हो या फिर शक्तिशाली सरदार हो, मुगल एक ही शब्द जमींदार का प्रयोग करते थे।
अकबर के राजस्व मंत्री कौन थे? टोडरमल। टोडरमल ने 10 साल यानी कि 1570 से 1580 की कालावधि के लिए कृषि की पैदावार, कीमतों और कृषि भूमि का सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण किया। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में राजस्व निश्चित कर दिया गया। चलिए आंसर बताइए, अकबर के राजस्व मंत्री का नाम क्या था? मैंने किसका नाम लिया? अकबर का राजस्व मंत्री था टोडरमल। सही आंसर है ऑप्शन डी। और प्रत्येक सूबे यानी कि प्रांत को राजस्व मंडलों में बांटा गया और प्रत्येक की हर फसल के लिए राजस्व दर की अलग सूची बनाई गई। राजस्व प्राप्त करने की इस व्यवस्था को जब्त कहा जाता है। जब्त किसको कहा जाता है? एक बार फिर से पढ़ लो कि प्रत्येक सूबे को राजस्व मंडलों में बांटा गया और प्रत्येक की हर फसल के लिए राजस्व दर की अलग सूची बनाई गई। राजस्व प्राप्त करने की इस व्यवस्था को जब्त कहा जाता था। चलिए आंसर बताइए, किसके शासनकाल में प्रत्येक सूबे यानी कि प्रांत को राजस्व मंडलों में बांटा गया था? तो याद रखना, अकबर के शासनकाल में प्रत्येक सूबे को राजस्व मंडलों में बांटा गया था। सही आंसर है ऑप्शन सी। और यह व्यवस्था उन स्थानों पर प्रचलित थी जहां पर मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे और सावधानी पूर्वक उनका हिसाब रख सकते थे। ऐसा निरीक्षण गुजरात और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया था। याद रखना कि यह व्यवस्था उन स्थानों पर प्रचलित थी जहां पर मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे और सावधानी पूर्वक उनका हिसाब रख सकते थे। ऐसा निरीक्षण गुजरात और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया। कुछ क्षेत्र में जमींदार इतने शक्तिशाली थे कि मुगल प्रशासकों द्वारा शोषण किए जाने की स्थिति में वे विद्रोह कर सकते थे। कभी-कभी एक ही जाति के जमींदार और किसान मुगल सत्ता के खिलाफ मिलकर विद्रोह कर देते थे। हुआ क्या कि कुछ क्षेत्रों में जमींदार इतने शक्तिशाली थे कि मुगल प्रशासकों द्वारा शोषण किए जाने की स्थिति में वे विद्रोह कर सकते थे। कभी-कभी एक ही जाति के जमींदार और किसान मुगल सत्ता के खिलाफ मिलकर विद्रोह कर देते थे। सत्रहवीं शताब्दी के आखिरी से ऐसे किसान विद्रोहों ने मुगल साम्राज्य के स्थायित्व को चुनौती दी। क्या सत्रहवीं शताब्दी के आखिरी से ऐसे किसान विद्रोहों ने मुगल साम्राज्य के स्थायित्व को चुनौती दी थी। आगे दोस्तों अकबर की नीतियों की बात करें तो प्रशासन के मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित किए थे और इसका विस्तृत वर्णन अबुल फजल की अकबरनामा विशेषकर आईने अकबरी में मिलता है। याद रखना कि प्रशासन के मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित किए थे और इसका विस्तृत वर्णन अबुल फजल की अकबरनामा विशेषकर आईने अकबरी में मिलता है। और दोस्तों यह भी कल मैंने आपको बताया था कि अकबरनामा या आईने अकबरी किसने लिखी है, तो याद रखना अबुल फजल ने लिखी है।
अबुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था, जिन्हें सूबा कहा जाता था। सूबों के प्रशासक सूबेदार कहलाते थे, जो राजनीतिक तथा सैनिक दोनों प्रकार के कार्यों का निर्वाह करते थे। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी भी होता था, जो दीवान कहलाता था। क्या? प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी भी होता था, जो दीवान कहलाता था। कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सूबेदार को अन्य अफसरों का सहयोग प्राप्त था, जैसे कि बख्शी, सैनिक वेतनाधिकारी जिसे कहा जाता था बख्शी। सदर किसको कहा जाता था? धार्मिक और धर्मार्थ किए जाने वाले कार्यों का मंत्री सदर कहलाता था। और फौजदार, सेना नायक को कहा जाता था फौजदार। तो कोतवाल किसे कहा जाता था? नगर का पुलिस अधिकारी होता था यह कोतवाल। एक बार फिर से पढ़ लो यहां से, कहां से? यहां से। अकबर की नीतियां, प्रशासन के मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित किए थे और इनका विस्तृत वर्णन अबुल फजल की अकबरनामा, विशेषकर आईने अकबरी में मिलता है। अबुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था, जिन्हें सूबा कहा जाता था। सूबों के प्रशासक सूबेदार कहलाते थे, जो राजनीतिक तथा सैनिक दोनों प्रकार के कार्यों का निर्वाह करते थे। कौन? सूबेदार। और प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी भी होता था, जो दीवान कहलाता था। वित्तीय अधिकारी कहलाता था दीवान। कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सूबेदार को अन्य अफसरों का सहयोग प्राप्त था, जैसा कि बख्शी, सैनिक वेतनाधिकारी इसे कहा जाता था बख्शी। धार्मिक और धर्मार्थ किए जाने वाले कार्यों का मंत्री क्या कहलाता था? सदर कहलाता था। सेना नायक क्या कहलाता था? फौजदार। और नगर का पुलिस अधिकारी जिसे कहा जाता था कोतवाल। तो यहां से एक क्वेश्चन बन सकता है, आंसर बताइए कि अकबर के प्रशासन संबंधित अधिकारी के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है? सूबों के प्रशासक सूबेदार कहलाता था, यह युग्म बिल्कुल सही। वित्तीय अधिकारी कोतवाल कहलाता था, यह गलत है, क्योंकि वित्तीय अधिकारी कोतवाल किसे कहा जाता था? नगर का पुलिस अधिकारी कोतवाल कहलाता था। लेकिन यहां पर वित्तीय अधिकारी क्या कहलाता था? वित्तीय अधिकारी दीवान कहलाता था। तो यह युग्म गलत हो गया, हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन बी। आगे पढ़ लेते हैं, सेना नायक फौजदार और सैनिक वेतनाधिकारी बख्शी कहलाता था। यहाँ वीडियो को खत्म करते हैं। वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को यह वीडियो के लिंक फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं। कल मिलेंगे इसी इकाई में, यानी कि मुगल साम्राज्य में, और यह हमारा लास्ट पार्ट होगा कल। ओके, मिलते हैं कल। टेक केयर एंड जय हिंद।